राम राम। क्या है सौ गायों को तंदूर की या घर की रोटियाँ खिलाने का उपाय क्यों किया जाता है, किन हालातों में किया जाता है, इस पर चर्चा करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें। देखिए, शुक्र ग्रह के ऋण पितर में जब उसके घर खाना नंबर दो और सात में ये ग्रह आ जाए, सूरज, चंद्र और राहु, तीनों इकट्ठे या इनमें से दो या इनमें से एक, तो शुक्र ग्रह का पितर ऋण बन जाता है। और शुक्र ग्रह का जब पितर ऋण बनता है तो इंसान के जीवन में जो हालात प्रकट होते हैं, जो दुष्परिणाम आते हैं, वो क्या आते हैं? व्यक्ति के बच्चों की शादी समय पर नहीं हो पाती, घर में धन की कमी रहती है, पति पत्नी में कलाह रहता है और जीवन में इंजॉयमेंट यानी कि खुशियाँ समाप्त हो जाती हैं, खत्म हो जाती हैं। व्यक्ति हर तरह के उपाय करता है लेकिन उसे अपनी समस्याओं का समाधान नहीं मिल पाता। ऐसी स्थिति में शुक्र के ऋण के ये उपाय करवाए जाते हैं। ये शुक्र के ऋण के उपाय lalkitab के दृष्टिकोण के अनुसार जो योग बनता है उसके अनुसार भी है। और ये उपाय अगर किसी की कुंडली में शुक्र का ऋण ना भी हो तो भी मैंने करवाए हैं, अच्छे परिणाम मिले हैं। उपाय क्या है ये समझते हैं। सबसे पहले ये उपाय करना किस दिन है? शुक्रवार के दिन आपने ये उपाय शुरू करना है। इसमें राहु काल को छोड़ देना है। राहु काल आपके नजदीक में किस समय होगा आपके शहर में, गूगल सर्च कर सकते हैं कि शुक्रवार का राहु काल किस समय है। गूगल से ये पूछिए, आपको पता लग जाएगा या इंटरनेट से पता लग जाएगा। जलंधर में साढ़े दस से बारह बजे तक राहु काल होता है, जो मेरा शहर है उसके अनुसार। अब समझते हैं करना क्या है। अगर आपको तंदूर में लगी हुई 120 रोटियाँ मिल जाए बहुत अच्छा। ढाबा नजदीक नहीं है तो घर में 120 रोटियाँ लगवा लें, बना लें। शुक्रवार के दिन गौशाला जाएँ, आपके घर के नजदीक जो हो। अब रोटियाँ 100 नहीं 120 बनाएँ, उसका कारण क्या है यह भी मैं आपको बताता हूँ। और रोटियों के साथ एक सिंदूर की डिब्बी जरूर ले लें। अब आप गौशाला पहुँच गए, हो सकता है आपको एक गौशाला में 100 गायें ना मिले तो गौशाला बदल सकते हैं। एक ही दिन का समय है इस उपाय को करने का, तो आपने एक दिन में एक से ज्यादा गौशाला में भी जाना हो तो जा सकते हैं, लेकिन गाय की गिनती 100 से कम नहीं होनी चाहिए। हमने 120 रोटियाँ जो बना के लेके जानी है, 100 गायों को खिलानी है। अब मैंने 100 गायों को बोला आपको रोटी खिलाने के लिए, 120 बनाने के लिए क्यों बोला? वो इसलिए कि कभी कोई गाय दोबारा आपकी वो चपाती खा जाती है, रोटी खा जाती है, या बीच में कोई नंदी बैल होता है वह रोटी खा जाता है। इसके लिए आपने 20-25 रोटियाँ फालतू लेके जानी है। अगर कोई गाय माता बीच में खा भी गई तो कोई बात नहीं, हम रिकवर कर लेंगे, पूरा कर लेंगे, उपाय में विघ्न नहीं आएगा।
सिंदूर की डिब्बी इसलिए कि जिस भी गाय माता को आप रोटी खिलाएं, आप खुद या किसी की सहायता से उसके माथे पे वह तिलक लगा दें। तिलक लगाना गौ माता को हमेशा शुभ माना गया है, क्योंकि उसमें देवी देवताओं का वास है। वैसे भी अपनी गिनती में आपको गलती ना लगे, इसके लिए भी हम तिलक लगाएंगे, नहीं तो आपको मालूम नहीं लगेगा कि आपने कितनी गाय को रोटी खिला दी। तिलक लगा होगा, आप झट से पहचान लेंगे और गाय दोबारा भी नहीं खा पाएगी। वैसे आप बढ़ के खिलाना चाहते हैं, अगले दिन गाय को भरपूर चारा खिलाएं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये उपाय को करने का सही तरीका यही है। तो आपने 100 गाय को एक ही दिन में 100 रोटियां खिलानी है, हर गाय को एक रोटी, 100 गायें पूरी करनी है, ठीक है। ये करने के बाद ये जो शुक्र का दोष है, परिवार में किसी की शादी ना हो पाना, धन की कमी, और इसके अलावा पति पत्नी में कलाह रहता हो या फिर खुशियों की कमी हो, इंजॉयमेंट की कमी हो, तो ये दोष दूर होते हैं। वैसे भी अगर ये कमियां आपके जीवन में दिखाई दे रही हैं, प्रकट हो रही है, हो सकता है आपके परिवार में किसी के हो, इस उपाय को अगर आप पूरा साल में बारह बार कर लेते हैं ना, वैसे भी गौ माता में देवी देवताओं का वास है और गौ सेवा वैसे भी शुभ है, तो उनके आशीर्वाद से ये दोष वैसे भी दूर हो जाते हैं। और lalkitab का दृष्टिकोण तो साथ में जुड़ ही जाता है, ठीक है ना। तो यहां पर अकेले जिनकी कुंडलियों में सूर्य चंद्र राहु सप्तम में या दूसरे भाव में हो, वो ही ये उपाय ना करें। जिनके जीवन में ये कष्ट आ रहे हो वो भी ये उपाय करें। ये उपाय मैंने कई लोगों से करवाया है, अच्छे परिणाम मिलने के बाद ये उपाय आपके पास आया है। ये उपाय वैसे पितर ऋण यानी कि शुक्र ग्रह का पितर ऋण जब प्रकट हो तब करवाया जाता है, जब आपके पूर्वजों ने या आपके सामने आपके जो खून के रिश्तेदार हैं उन्होंने स्त्री जाति पर अत्याचार किए हो, गर्भवती स्त्री को मारा पीटा, घर से निकाला गया हो या उसको परेशान किया गया हो, तो फिर ये प्रकट होते हैं आपकी कुंडली में, ठीक है ना। क्योंकि पितरों के किए हुए या आपके पूर्वजों के किए हुए पाप आप पर इस तरह से कहर ढाते हैं। इन जो चार आपको परेशानियां बताई है ना, ये कष्ट आपके जीवन में आ जाते हैं। तो बड़ा सरल है इनको दूर करना, उपाय करके देखें, इस समस्या का समाधान माता रानी की कृपा से आपका होगा। जय माता दी।